हेलो स्टूरेंट्स, वेलकम टू माई नर्चर, मैं हूँ पिशना, कैसे हैं आप सब लोग, मस बढ़िया, जो लोग स्टार्ट करते हैं हम लोग, फार्मा को थेरोपेटिस का अपना नेक्स्ट चैप्टर है ना, अगर हम लोग PCI का स्लेवर्स देख रहे हैं, तो वहाँ पर तीन, चार, पांच, कर दिया कमेंट, आप बताता हूं मैं, इन्फेक्टिस मतलब जो फैलता है, है ना, जो संकरमी तो जाता है, एक से दूसरे को जैसे जुखाम है, एक से दूसरे को लग जाएगा, ठीक है ना, तो ऐसे डिजीज जो क्या होते हैं, फैलते हैं, अब जिसक किसी बात है, इसको हम लोग कम्मिनिकेवल डिजीज भी कहते हैं, क्या कहते हैं, कम्मिनिकेवल, सुनाओगा, बचमा से पढ़ते हैं, कम्मिनिकेवल, नॉन कम्मिनिकेवल, ठीक है, अब उसके अदर हम लोग बढ़ने वाले हैं, ट्यूबर क्लॉसिस, ट्यूबर क्लॉसिस यानि कि टीवी, हिंदी में 6 रोग बोल देता है तो टीवी के बारे में सब लोग जानते है क्या होती है टीवी कुछ चीज़े नहीं जानते हैं वो बताऊंगा मैं और किस माइक्रो और अगनिजम की वाई से होती है फटा फट कमेंट करो पड़ा होगा पक्का टीवर क्लॉसिस कौन से बैक्टेरिया की वाई से होती है ठीक है तो चलो देखते हैं जिन्होंने कमेंट कर दिया अच्छी बात नहीं किया कोई बात नहीं अब वो हलो यहां से सीख लेंगे तो सिम्पल सी बात है टुबर क्लॉसिस इजा शिम्पल डेफिनेशन क्या है टुबर क्लॉसिस इज़ा इञात की डीजीस है इंफेक्स्यस डीजीस ठीक है प्राइमरीली अफैक्तिंग लंग्स सबसे में जो पार्ट बॉड़ी का अफ्ठ करता है वो lungs करता है lungs के जो parent का है जो side के tissue सा cells होते हैं it most often caused by mycobacterium tuberculosis ठीक है mycobacterium जो हमारा bacteria होता है it may spread to any part very important क्या lungs में ही नहीं it may spread ये फैल सकता है किसी भी part any part of the body including meninges जो हमारे दिमाग में होती है kidney, bones, lymph lymph node कहीं पर भी TV हो सकती है ठीक है ना ये चीज एक समझ नहीं थी TV कई बाद तुमने सुनाओगा TV की गांठे है उसके हड़ी में TV की गांठे हो गए उसके मास में TV की गांठे पाई गई है lungs जिसको कफ बगारा हो जाता है वो तो एक normal सब जानते है वो थोड़ा सा खतरनाक इसलिए माना जाता है lungs कफ वाला क्योंकि वो खांसता है खांसने से क्या है आस पास के लोगों को संकर में थोने का डर बना रहता है लेकिन किसी को अगर lymph node में है bones में है तो ऐसी situation में दूसरे को फैलने की संभावना कम हो जाती है ठीक है तो इसी लिए जो lungs वाला है वो थोड़ा से जादा खतरनाक मना गया है क्योंकि उसमें फैलता जाता है प्लस lungs में क्या सांसा से दिक्क्त जाता हो जाती है ठीक है तो लेटिन में बात करें अगर हम लोग तो टीबर्कल मतलब होता है round noduleus swelling गांठे यासी गोल-गोल भी बन जाती है और osis मतलब condition गोल-गोल गांठे यासी condition create हो जाती है बॉड़ी में तो हमनों क्या नाम ले दिया इसका टीबर्कलॉसिज classification की बात करें अगर तो देखो वही वाली बात आगए यहां पर फिर से pulmonary TV pulmonary मतलब लंग्स की टीबी और extra pulmonary lungs के अलावा extra pulmonary मतलब lungs के बहार कहीं पर होगा तो उसका extra pulmonary का जाता है ठीक है pulmonary TV भी है यहां पर दो category आती प्राइमरी और सेगेंडी इसको डिसकस करेंगे अभी देन एक्स्टा की बात करें तो lymph node है leural leural मतलब जो लंग्स की लेयर पाई जाती है TB of upper airways यहां पर जो हमारा lungs का पार रहता है bronchia वगरा trachea वगरा skeletal हड़ी आगए genito urinary हमारा जो वो है urinary part है जहां से urine pass होता है ठीक है तो वहाँ पर जब हो जाएगा तो उसका हम लोग क्या बोलते है genito then miliary है pericardial है gastrointestinal है tuberculosis meningitis है less common forms कुछ और है ठीक है तो यह तमाम तरगी पाई जाती है अब बात करें primary और secondary की primary tuberculosis किया था infections of an individual who has not been previously infected or immunized इस काल primary tuberculosis मतलब जिसको पहले कभी not been previously infected पहले कभी नहीं हुआ है उसको जब होगा तो उसको हम लोग क्या बोल देंगे primary tuberculosis या gons complex और childhood tuberculosis के नाम से जाना जाता है secondary में क्या है the infection that individual who has been previously infected जो पहले भी infected हो चुका है और sensitized is called secondary और post primary और reinfection द्वारा से हो गया उसको और chronic tuberculosis जब द्वारा होता है तो फिर खतरनाक मामला हो जाता है ठीक है तो primary secondary में difference रखना पहली बार होगा primary द्वारा हो जागा तो secondary etology कौन कौन कारण कौन है etology का हमें पता है mycobacterium है तो इंसानों में कौन करता है mycobacterium tuberculosis याद करने वाले चीज है animal के अंदर कौन करता है mycobacterium bovis हमें humans का याद रखना है कुछ और भी है जैसे की mycobacterium africanum mycobacterium microti ठीक है africana जो वहाँ पे ज़्यादा पाये जाता है या इसकी याली जो breed है याली जो इसकी species है वहाँ पे अफ्रीका वाले कंट्री में ज़्यादा यही इंफेक्ट करती है टीबी बनाती है non-mycobacterium genus जो बैक्टिरिया नहीं है mycobacterium leprae mycobacterium avium mycobacterium asiaticum ठीक है मैं तुमकों यह याद रखना है बाद बागी यही दे सकते हो फिर क्या कहा रहा है the mycobacterium tuberculosis complex MTC और MTBC इजा genetically related group of mycobacterium species अगर वो बोलता है कि mycobacterium TC कहलो है TB T मतलब भी tuberculosis TB मतलब भी tuberculosis complex एक genetically related groups है उनके genes लगबख सेम है थोड़ा अंतर है जैसे कि मैं बात करूँ Indian, Chinese, Negroes genes तो सेम ही है लेकिन थोड़ा थोड़ा अंतर है तो genetically related group है mycobacterium species के that can cause जो create करते हैं TBoclosis in humans और other animals ठीक है it include mycobacterium africanum mycobacterium bovis mycobacterium kennedy और mycobacterium microtype तो इनको हम लग मिला करके क्या बोल देते हैं MTC या MTBC एक complex इस चारपाश है जो की क्या करते हैं TB create करते है बात समझे में आगी तो याद रख लेंगे इसको याद करने वाले ही चीज है यहाँ पर ये pathogenesis pathogenesis क्या होता है disease का development कैसे develop कर रही है grow कर रही है तो देको simple सा हम समझेंगे बहुत आट detail में नहीं जाएना है यहाँ पर हमको भी exposure of individual to droplet nuclei droplet क्या होता है किसे ने छीक दिया और किसी ने दूसरे ने जो सामने बंदा सा उसने inhale कर लिया है ना सांस लिए उसके सांस से bacteria अंदर चला गया from a source case of open TV ठीक है ना open TV कहा जाएगा इसको duration and intensity of exposure immunologic defenses यह सारी चीज यहाँ पर आएगा third time लएगा कितना ज़्यादा मात्रा में लिया है immunologic defenses जो body में create करेगा उससे दो चीजें create होंगी ultimately होगा क्या जो immunological defenses होगे वो या तो इस जो TV के केटाणों अंदर आए हैं उसको मार के खतम कर देगा infection नहीं होने देगा और या हमको infection हो जाएगा अब अगर infection होता है ठीक है तो समझे बात को infection हुआ मतलब bacterial grow करने का chance मिल गया तो weak protective immune response अब यहाँ पर immune response आएगा या strong protective immune response weak आएगा तो uncontrolled bacterial growth होगी और primary progressive TV हो जाएगी immune अगर हमारा ultimately है क्या immune system हम क्या करेगा लड़ेगा अब यहाँ पर हम अलग-अलग part की बात नहीं कर सकते कहाँ पर जा रहा है सिदी से बात है किटान हुमारे अंदर आ है हमारा immune response उसको target करेगा अगर वो weak पड़ गया तो फैल जाएगा और TB हो गई और अगर यह strong हुआ तो limited initial bacterial growth उसकी growth को वो रोग देगा काफी हत तक रोग देगा और host factors और bacterial factor यहाँ पर क्या करेगा क्या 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 है होस्ट फैक्टर जाना कि हमारी खुद की condition क्या है और bacterial factor क्या है यह दोनों मिल करके दो condition create कर देंगे bacteria growth यहाँ तो arrest हो जाएगी और some bacilli persist याने कि bacteria growth को रोग दे जाएगा और कुछ bacteria कोमा में चले जाएगे मतलब वहाँ पर क्या है वो ना grow करेंगे ना मरें हैं लेकिन वहाँ मौझूद है इसको हम कहते है लेटेंट फेस छुपा हुआ मतलब अंदर टीवी का किटानू मौझूद है लेकिन वह अभी पनप नहीं पा रहा क्योंकि हमारा immune system उसे पनपने नहीं दे रहा है दूसरा क्या होगा bacterial growth arrested all bacilli are eliminated एक तो यह हो जाएगा कि कुछ यहाँ बच गए ठीक है इसे कहते है पार्ट पर आते हैं जब लेटेंट इसको कहते हैं लेटेंट इंफ्रेक्शन द्यान रखना है डेफिनिशन आ सकता है वह पीरिएट जिस दर्मियान हमारी बॉड़ी में टीवी है ना आपको बैक्टरी में बैक्टरी मौझूद है लेकिन वह अपने आपको मल्टिप्लाइं नहीं कर पा रहा है ग्रो नहीं कर पा रहा क्यों कि हमारा इम्म्यून सिस्टम उसके उपर भारी है अब यहां पर दो बात आएंगी इम्म्यून सिस्टम उसे मारने कुशिस कर रहा है और फिर मारा इम्म्यून सिस्टम ठक जाएगा ठीक है तो कॉंप्रमाइज हो गया उसने कॉंप्रमाइज कर लिया रहे यार नहीं मरता छोड़ो मैं करी नहीं पा रहा मैं अब क्या होगा री एक्टिवेशन ओफ लेटें अपने आपको reactivate करता है और फिर से फलना फूलना शुरू करता है और फिर जहां जिस body के पार्ट में होगा वहां पर नोडियूल बना देगा और TV कर देगा या immune response persist immune response लगातार हार नहीं मानेगा है ना क्या वोलता है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक रुकेंगे नहीं तो वो immune response हार नहीं बाहरता है मारने कुशिश करता रहता है करता रहता है vaning of dormant bacilli जो bacilli होगा परसियस्ट जो bacilli मतलब बैक्टेरिया होगा है आपने आपको रोके हुआ था कि घक जाये तो मैं वापस से ग्रो करूँगा उसको भी मार काट करके body से भाहर निकाल देता है तो clearance of latent infection latent infection भी clear हो जाता है finally और हमको फिर TV नहीं होती है बास समझ में आई तो इस तरीके से finally TV किन-किन परिस्तिती में हो जाएगी यहां हो सकती है ठीक है यह latent infection आ जाएगा और latent infection के बाद अगर वहां पर compromise हो जाता है तो proper TV हो जाएगी बास समझ में आई पैतोजनेसिस अब clinical manifestation सबको पता है हमको है ना तो यहां पर मैंने journal बाद लिख दिया manifestation अगर आपका देखा जाए हड़ी औगरा में होगा तो तो वहां पर कोई वैसे खास symptom दिखाए नहीं पड़ते हैं जाद तर जो लंग्स वाला पार्ट होता है उसमें जब infection होता तो ज्यादा तर symptoms दिखाए पड़ते हैं तो उसी के फीचर लिखे है clinical features जो आ जाएगे हमारे पास है ना chronic cough हो सकता है क्या हो सकता chronic cough है pyrexia of unknown बुखार आ रहा पाइरेक्सिय मतलब बढ़ रहा है लेकिन क्यूं बढ़ रहा पता है नहीं है unresolved pneumonia pneumonia हो रखा लेकिन ठीक भी नहीं हो रहा oxidative neural fusion जो lungs के lungs देखिए है ना यह lungs होती है हमारे पास है ना तो लंक्स में यह बहार की जो लेयर होती है यहाँ पर ना फिलिड भरना श्टार्ट हो जाता है क्या भरना श्टार्ट हो जाता है फिलिड इसको हम कहते हैं यह लिवरल इफूसर न यह हम सबको पता है यह क्या होती है यह होती है यह लिवरल लेयर होती है तो यहाँ पर फिरोड भरना स्टार्ट हो जाएगा Asymptomatic Diagnosed on C Chest X-ray CXR मतलब Chest X-ray में यह दिखता नहीं है Weight Loss होना स्टार्ट हो जाएगा Spontaneous Nemo Thorax ठीक है ना Nemo Thorax होता है हमारा क्या कहते है जो यह होती है यहाँ पर जो air होती है यहाँ के जो air होती है लीक होके यहाँ आ जाएगी ठीक है इसकी covering के बहार आ जाएगी यह अर लीक होकर के तो वो निवो Thorax क्यालाता है ठीक है सारे terms जितना याद होती है अच्छी बात जो याद ना उसको छोड़ देंगा अपना 6-7 दे रखें 4-5 जो याद रख सकते हैं उसको हम याद करेंगे ठीक है ना अगया आते है अब वो तो हो गया कफ वाला अब हम बात कर लेते हैं अगर अलग अलग जगहों पर मौजूद है तो क्या क्या चीज़ हो सकती है अगर lymph node में होगा ठीक है ना अगर lymph node में होगा तो एक एक चीज़ याद रख लेंगे टीपिकल enlargement of cervical lymph node एक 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 याद रखेंगे बाकि सब छोड़ देंगे ठीक है न ऐसे axillary mediation फिर बहुत जादा टफ हो जाएगा लिउरल टीवी में लिउरल effusion usually unilateral तो लिउरल इफ्यूजन यह ने बता है इफ्यूजन क्या होता है liquid आयाता है heart में आएगा तो pericardiatis infection हो जाएगा वहाँ पर ठीक है और अपर airway हो जाएगा तो laryngeal टीवी hoarseness and pain गला भारी हो जाता है अवाज भारी हो जाएगी और दड़द होगा paranasal sinuses nose and ear नाग कान यहाँ पर कहीं पर हो रहा है तो tuberculosis otitis है ना कान वाला granulomatous lessons जखम आ जाएगे वहाँ पर with nasal discharge नाग से बहुत ज़्यादा पानी जैसे निकलेगा ठीक है obstruction and septal ठीक है यह दो याद कर लेंगे हैं पर ocular आंक की बात करें तो uatis conjunctivitis chronic granulomatis है ना दाना गांट से पर जाएगी तो uatis और conjunctivitis यह तुमको याद होंगे अच्छे से तो यह दो याद कर लोगे central nervous system में आ जाएगा तो meningitis याद कर लोगे क्या हमें symptom दिखाई पड़ेगा इसका meningitis दिखाई पड़ते हैं तीन-चार और इंसे फिलोपैथी भी है जो कर चुकिए हम लोग पहले ठीक है अब स्केल्टर की बात करें तो प्रोनिक ऑस्टियो मेराइटी से दैन मोनो अर्थराइटी यूजली वेड बेरिंग जॉइंट यानि हम सीधा लिखेंगे वेड बेरिंग जॉइंट में अर्थराइटी हो जाती है हुहां पर क्या है कि हम हमारा इलियम और सिकम वाले पार्ट में वहां पर अफेक्ट करेगा यह फिस्टूलास हो जाएंगे तो यह कुछ में में ट्रम्स तुम्हें याद रखने जो तुम्हें इजली याद रहे साएं ठीक है न बहुत सा टम्स दें रखें अपर आगे जैनाइटो यूरियूरिय जनाइटव मतलब जनाइटल मतलब हो गए रिपोड़क्टिव पार्ट से और उरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियूरियू जो हमारा तैस्टी से निकलता है निन्फेक्षिन हो जाएगा क्लस्षिफिकेश्षं ओर वास्टेफरेंस राझ हो जाएगा थी करता हूं अ का जो रिपर्टेटिव पार्ट वाला चैप्टर था यह सारे टम्स तुमको याद होंगे ठीक है फीमेल जनेटिल ट्रेक्ट इन फर्टिलिटी हो जाएगी पैल्विक इंफ्लमेशन पैल्विक मतलब कमर के आसपास में इंफ्लमेशन रहेगा तो यह तमाम इसमें सारे भले याद करो कुछ खास खास याद रख लोगे कि अगर यहां पर हो जाएगा तो यह उपर लंग्स वाला पार था ठीक है ना नॉन फार्मकलोजिकल मेंजमेंट की बात करें अगर हम लोग तो क्या बोल रहा है मेडिकल स्टाफ मस्ट वियर हाई एफिशेंसी डिस्पोजेबल मेडिकल स्टाफ को मास दिरूब रहना है अधरवाइस पेशेंट से उसको हो सकता है आइसोलेट पेशेंस विद पॉसीबल ट्यूबक्लॉस इंफेक्शन इन प्राइवेट रूम ठीक ना पेशेंट करके रखना है दूसरों से अलग करके रखना है इनकरेज पेशेंट को इंटीग्रेटेड नूट्रीशनल असेस्मेंट कांस्लिंग क्या खाना खाना है कौन कौन से खाना तुमारे ज्यादा अच्छे रहेंगे सपोर्ट फॉर्ड डूरेशन ऑफ दा इलनेस कि कितने समय आपकी विमारी चलने वाली है उसमें पूर सपोर्ट यह सारी चीज़ है हमारे पास तो क्या जागा यहां पर फर्ट लाइन ड्रक कौन सी हमारे पास यह सब लोग पढ़ चुके है आईसो नियाजीट रेफैंपिन रेफैंपितीन इत्हां ब्यूताल ने चलती है डोज में खाली चलती है कुछ और कुछ ठीक है आगे आए सेकंड लाइन ड्रग половी ट्रीट्मेंट आप 151 रुकाई कि यह सबस्खा नहीं ना लिखो यह पक्का लिखोगे फार्मकोलोजिकलियक Алमेंट में уд casset आगे है तो मेरे खाइबसे जो यह था तुम्हारे पास यह पार्ट तुमको अच्छे से समझ में आया होगा तो बस ये ड्रक्स जैसी याद कर लोगे तो ये वाला लेक्चर हमारा फिनिस हो जाएगा और ये अपना Mind Nurture App के बारे में कुछ बाते आ गई है तो छोट-छोटी लेक्चर आएंगे जैसे मैंने कहा है और बताया है छोट-छोटी लेक्चर आएंगे और हमको डायरेक्ट पढ़ना है इसकी डेफिनिशन ठीक है न अर एटेलोजी पैसोजनेसिस, क्लिनिकल मेनिफेस्टेशन फार्मकलोजिकल, नॉन फार्मकलोजिकल मैनेजमेंट, उसके लावा हमें कुछ ज़्याद ज़्याद रखने की ज़रूरत नहीं है, हाँ फार्मकलोजिकल मैनेजमेंट में दो-दो-तीन-तीन खास-खास दवाईयां पक्का याद रखें ठीक है न, वो तो लिखने ही पड़ेंगी किलिए रहे बाते हैं तो यह अपना एप है, एप का नाम अपना माइन नर्चरी है जो की यूटूब पर यूटूब पर चैनल है, प्ले स्टोर पर अविलेबल है ठीक है न, यह मेरा नंबर है, कभी कोई प्रॉल्लम आती है तो नोट्स डिस्क्रिप्शन में अविलेबल है ठीक है अगर नहीं है तो आजाते हैं वो ठीक है परिशान नहीं होना उसके लिए और यह अप के अंदर सारे फीचर्स आपको मिलते हैं तो पढ़ते रहें, रिवाइस करते रहें All the best